गुड इवनिंग दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप लोगों का आपके अपने YouTube channel MCSA academy में। दोस्तों, हम लोग इंडियन ज्योग्राफी की प्रश्नों की श्रृंखला कर रहे हैं, जिसके माध्यम से हम लोग संपूर्ण भारतीय भूगोल को समझने का प्रयास कर रहे हैं और साथ ही साथ देख रहे हैं कि पिछले वर्ष जो प्रश्न आए हैं या आगे जो प्रश्न आने की जो संभावना है उसके स्वरूप क्या होते हैं, और इसी के माध्यम से हम लोग संपूर्ण टॉपिक का एक विशद विश्लेषण के साथ आपको कक्षाएँ हम लोग कंटिन्यू कर रहे हैं। इसी क्रम में आज हम लोगों की भारत का भौतिक स्वरूप के साथ हम लोग एक छठी क्लास आपके सम्मुख उपस्थित हैं। उम्मीद करता हूं कि शेष सभी प्रश्नों की श्रृंखलाओं की तरह यह भी श्रृंखला आपको काफ़ी उपयोगी सिद्ध होगी और काफ़ी समझ में भी आएगी। आइए दोस्तों, चलते हैं प्रश्नों की तरफ। भौतिक स्वरूप के, भारत के भौतिक स्वरूप से जो प्रश्न आज का है हमारा, वो पहला प्रश्न कौन सा है? देखिए, पहला प्रश्न है दोस्तों, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह का सर्वोच्च शिखर पल्याण शिखर स्थित है। ये जो पल्याण शिखर जो दे रहा है दोस्तों, इसी को ही सैंडल पीक के नाम से भी जाना जाता है। सैंडल पीक, सैंडल पीक के बारे में आप जानते हैं। चलिए थोड़ी बात कर लेते हैं सैंडल पीक की। आप जानते होंगे अंडमान और निकोबार ये जो द्वीप समूह है, इसकी जो सर्वोच्च जो चोटी है, ये अंडमान और निकोबार दोनों की सर्वोच्च चोटी है वो सैंडल पीक या पल्याण के शिखर के नाम से जानी जाती है, जिसकी ऊंचाई आपकी पड़ती है 732 मीटर। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। और ये पड़ती कहाँ पर है? अंडमान निकोबार में। अंडमान को अगर देखेंगे तो चार द्वीपों में बट-, बटा है, उत्तरी अंडमान, मध्य अंडमान, दक्षिणी अंडमान और लिटिल या लघु अंडमान। तो ये उत्तरी अंडमान में स्थित है दोस्तों। सैंडल पीक जो है उत्तरी अंडमान में स्थित है। इसी तरह से अगर आप निकोबार में देखेंगे तो निकोबार की कौन सी, अगर मान लो एग्जाम में पूछ लेता है आपको कि निकोबार की सबसे जो है ऊंची चोटी कौन सी है, तो उसके बारे में अगर देखेंगे तो माउंट थुलियर, माउंट थुलियर याद रखिएगा, थुलियर, माउंट थुलियर है जो कि ग्रेट निकोबार पर स्थित आपके पड़ती है और इसकी जो ऊंचाई है 642 मीटर ऊंची है ये 642 मीटर, ध्यान रखिएगा। माउंट थुलियर जो है ये निकोबार की, अगर पूछेगा इंडिविजुअल इंडिविजुअल पूछता है दोस्तों कि अंडमान की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है तो सैंडल पीक हो जाएगी। अगर पूछेगा निकोबार की सबसे ऊंची चोटी है कौन सी है तो माउंट थुलियर हो जाएगी। या पूछेगा अंडमान निकोबार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है तो आपकी वहाँ पर सैंडल पीक या पल्याण शिखर कहा जाएगा। उम्मीद है आपको ये समझ में आ गया होगा अच्छी तरीके से। आइए देखते हैं ऑप्शन में क्या होगा। तो कह रहा है बृहद निकोबार की, दूसरा कह रहा है मध्य निकोबार की, तीसरा कह रहा है लघु अंडमान की, चौथा कह रहा है उत्तरी अंडमान की। अभी मैंने बताया आपको उत्तरी अंडमान, मध्य अंडमान, फिर इसके बाद लघु अंडमान और उसके बाद लिटिल अंडमान। ठीक है, <clears throat> जो है आपका ये उत्तरी हो जाएगा, ये मध्य हो जाएगा, ये दक्षिणी हो जाएगा, ये लिटिल अंडमान हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो सबसे ऊपर वाली जो शिखर होगा, मतलब जो सबसे ऊपर है वो उत्तरी अंडमान है, तो उत्तरी अंडमान पे मैंने भी आपको बताया था, तो ऑप्शन आपका फर्स्ट फोर राइट हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं दोस्तों। निम्न में से कौन सा कथन गलत है ये आपको बताना है। इसमें पहला कह रहा है श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश के चिल्का झील के समीप स्थित है। दूसरा कह रहा है कि यह द्वीप पुलिकट झील को बंगाल की खाड़ी से पृथक करता है, ये आपको बताना है। तो कौन कौन से स्टेटमेंट सही है। और तीसरा स्टेटमेंट कह रहा है यह भारत का उपग्रह प्रक्षेपण केंद्र सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र स्थित है, ठीक है। तो ये आपको बताना, इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन चौथा आपका कह रहा है इनमें से कोई नहीं। तो बताना क्या है आपको कि कौन सा गलत है, कौन सा गलत है, तो ये आपको बताना है। पहले कह रहा है क्या आपका <clears throat> Sriharikota Andhra Pradesh के चिल्का, देखिए आंध्र प्रदेश के चिल्का नहीं, चिल्का आंध्र प्रदेश में नहीं है, ये उड़ीसा में पड़ता है, ओडिशा में पड़ता है। जबकि ये सारी बातें किसके बारे में कह रहा है, पुलिकट झील के बारे में कह रहा है। पुलिकट झील जो कि आप जानते हैं आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु की सीमा पर स्थित है, ठीक है। पुलिकट झील के बारे में है, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये है आपका। और सारी बातें जो बताई गई हैं दोस्तों वो सब पुलिकट झील के बारे में बताई गई हैं, ठीक है। पुलिकट झील जो है बंगाल की, इसकी जो और खासियत भी आप देख लीजिए, पुलिकट झील जो है बंगाल की खाड़ी को पृथक करती है, ठीक है। किससे पृथक करती है? <clears throat> Pulicat झील जो है बंगाल की खाड़ी को किससे अलग करती है बताइए आप लोग। यह द्वीप जो है, एक जो आपका द्वीप है, एक तरह से कहिए पुलका जो पुलिकट झील है, श्रीहरिकोटा द्वीप जो है आपका, श्रीहरिकोटा द्वीप द्वीप जो है ये पुलिकट झील और बंगाल की खाड़ी, इन दोनों के बीच में पड़ता है आपका श्रीहरिकोटा द्वीप, ठीक है। तो श्रीहरिकोटा द्वीप क्या करता है आपको, पुलिकट झील को बंगाल की खाड़ी से अलग करने का काम करता है, ठीक। तो ये प्रश्न आपका पहला वाला ऑप्शन गलत था, बाकी से सभी जो बता रहे हैं यहाँ पर वो सभी है, इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा। सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र जो है वो इसी द्वीप पर, श्रीहरिकोटा द्वीप पर ही स्थित है, ठीक है दोस्तों। और यह उपग्रह प्रक्षेपण केंद्र सतीश धवन आपको मैंने बताया कि यहीं पर ही स्थित है, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा आप लोग, ठीक। ये मैप आप देख लीजिए, थोड़ा मैप के माध्यम से आप देखेंगे तो ये आपका पड़ रहा है आपका, देखिए ये आपको ऐसे मैप में आप देखेंगे तो <clears throat> Pulicat lake जो है आपका, ये आपका पड़ेगा, और श्रीहरिकोटा जो आपका पड़ेगा, ठीक है, ये जो आपका पड़ेगा, ये आपका, ये पूरी लेक है, जस्ट मिनट, ये आपकी पूरी लेक है, ठीक है, पुलिकट झील आपको जिसे कहते हैं आप, और ये आपका बंगाल की खाड़ी है, ये आपका श्रीहरिकोटा है, पूरा ये श्रीहरिकोटा आपको दिख रहा है, ठीक है, ये श्रीहरिकोटा, यहीं से ही सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र आपका स्थित है, यहीं से ही सारे परीक्षण भी किए जाते हैं आपके, ठीक है। तो इस लोकेशन को आप थोड़ा सा बारीकी से अपने दिमाग में रखिएगा, मैं आपको थोड़ा सा स्पष्ट रूप से इसका फिगर दिखा दे रहा हूँ। ये फिगर आपका है, इस फिगर को आप लोग शॉर्ट स्क्रीन कर लीजिएगा क्योंकि बार बार आपको ये ज़रूरत पड़ती है। ये आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु दोनों की सीमा पे पड़ता है। पुलिकट झील बार बार इससे पूछता है। कभी कभी अंतरिक्ष केंद्र सतीश धवन के बारे में आपसे पूछा गया है जिस तरह से इस प्रश्न में, तो ये बहुत बारीकी से शॉर्ट स्क्रीन कर लीजिएगा दोस्तों। मैं थोड़ा और लार्ज कर दे रहा हूँ इसको, ये आप इसको कर लीजिए और दिमाग में अपने फीड कर लीजिए कि क्या संरचना है पुलिकट झील की और कैसे है। और ये पूरी तरह से एक पतली पट्टी के रूप में आपको दिखाई देगा जो कि बंगाल की खाड़ी को जो है बाकी शेष स्थलीय हिस्सों से अलग करता है। ठीक है दोस्तों, <clears throat> अगले प्रश्न पे आते हैं। निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है ये आपको बताना है। पहला कह रहा है केरल के मालाबार तट के पास लक्षद्वीप स्थित है जो कि प्रवाल द्वीप है। केरल के मालाबार तट के तट के पास लक्षद्वीप स्थित है जो कि प्रवाल द्वीप है। तो बताइए सही है या गलत? मैंने कई सारे वीडियोस में आपको बताए हैं, आप जवाब दीजिए। दूसरा कह रहा है लक्षद्वीप का प्राचीन नाम लंकाद्वीप मिनिकाय तथा अमीनी दीवी था। तीसरा कह रहा है 1973 में इसका नाम लक्षद्वीप नाम कर दिया गया। और चौथा कह रहा है लक्षद्वीप अरब सागर में केरल के कोच्चि तट से 220 से 440 किलोमीटर दूरी पर विस्तृत है। ठीक है, उपरोक्त में से कह रहा है कोई नहीं। ये पांच ऑप्शन आपके यहाँ पे दिए गए हैं। तो चलिए देख लेते हैं कि कौन सा सही नहीं है। मैं आपको बहुत स्पष्ट रूप से बता दूं कि देखिए पहला जो कह रहा है केरल का जो तट है दोस्तों, इसे मालाबार तट के नाम से तो आप जानते ही जानते हैं इसको। कहीं कहीं आपको कर्नाटका का भी तट कहता है मालाबार तट के रूप में, तो ये बिल्कुल सही है। दूसरा कह लक्षद्वीप का प्राचीन नाम लंका या मिनिका या अमीनी दीवी कहा जाता है, मतलब द्वीप है, नाम है इसका, तो ये भी सही है। और तिहत्तर में लक्षद्वीप इसका नाम रखा गया, तो ये सही आपका है। ठीक है, ये भी सही है। और अगला चौथा कह रहा था आपको जो लक्षद्वीप अरब सागर के केरल से कोच्चि, केरल के कोच्चि तट से जो है 220 से 440 किलोमीटर की दूरी पर विस्तृत द्वीपों का एक समूह है। बिल्कुल सही है, ये सभी सही है, इनमें से कोई नहीं ऑप्शन आपका कोई नहीं गलत है आपका, ये आपका है। ठीक है, तो आप किसकी बात कर रहे थे? आप लोग बात कर रहे थे केरल के बारे में। तो केरल की जो स्थिति है ये आपको मैप के माध्यम से, ये आपका लक्षद्वीप के सारे द्वीप आपको हैं, देख लीजिए, इसमें आपको दिया हुआ है, आप इसको डिटेल में देख लीजिएगा। ठीक है, ये देखिए आपको मिनिकाय के बारे में दे, दे रहा है, ये आपको कवरत्ती के बारे में डिटेल कर दिया है, बड़ा कर दिया है इसको। ठीक है, तो आप इसको थोड़ा सा देख लीजिएगा। ये है लोकेशन, यहाँ पर मैं आपको थोड़ा बताने का प्रयास कर रहा हूँ, आप इसको देखिए, ये लोकेशन है, इसी को डिटेल किया गया है यहाँ पे। ठीक है, और इसके बाद फिर ये लोकेशन आप देखेंगे, मैं इसको थोड़ा सा आगे कर देता हूँ। ये वाली लोकेशन जब आप देखेंगे यहाँ पर, तो ये लोकेशन आपको ये दे रहा है, आपको ये लोकेशन यहाँ पे आपको, ठीक है, ये चीज़ें आपकी हैं, ये लोकेशन है, यहाँ के जो फिगर है देखिए यहाँ से डॉक्टर डी गया है, लाइन गया है, तो आप इसको ध्यान से देख देख लीजिएगा दोस्तों। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं। तो ये आपका द्वीप है लक्षद्वीप। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं। सर क्रीक के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है, ये आपको बताना है। यह कच्छ के रण में स्थित छियानवे किलोमीटर लंबा जलीय क्षेत्र है, तो इसमें कोई डाउट बताइए प्रश्न को। दूसरा कह रहा है यह भारत के गुजरात और पाकिस्तान के सिंध प्रांत को अलग करता है। तीसरा कह रहा है इसके, इससे संबंधित मुख्य विवाद कच्छ और सिंध के बीच समुद्री सीमा के निर्धारण को लेकर के है। कच्छ और सिंध के बीच समुद्री सीमा को लेकर के है। चौथा कह रहा है फिलहाल इस क्षेत्र पर पाकिस्तान का नियंत्रण है। और पांचवा कह रहा है यह अरब सागर में स्थित है। तो जरा बताइए आप लोग कौन सा है। तो पहला तो आप लोग देखे होंगे, बिल्कुल जानते हो कच्छ का रण भारत और पाकिस्तान के बीच विवाद का विषय रहता है, तो ये बिल्कुल सही है। ये पहला वाला जो छियानवे किलोमीटर जलीय क्षेत्र है कच्छ के रण में स्थित है, ये बिल्कुल सही है। और कह रहा है भारत के गुजरात और पाकिस्तान के सिंध प्रांत को अलग करता है, बिल्कुल ये गुजरात वाले क्षेत्र में पड़ता है आपको। तीसरा कह रहा है इससे संबंधित मुख्य विवाद जो है कच्छ सिंध के बीच समुद्री सीमा को निर्धारण को लेकर के, बिल्कुल सही है, भी बात कही गई है। कह रहा है फिलहाल इस क्षेत्र पर पाकिस्तान का नियंत्रण बरकरार है, ये गलत है दोस्तों, पाकिस्तान का नहीं है बल्कि भारत का नियंत्रण है इस पर, तो यही आपका गलत हो जाएगा। यह अरब सागर में स्थित है, बिल्कुल सही आपका हो जाएगा। चलिए मैप के माध्यम से थोड़ा देखते हैं ये कहाँ पर आपका कच्छ का रण का क्षेत्र आपका बनता है, ठीक है। तो ये जो लाइन आपकी दे रहे हैं, ठीक है, ये जो लाइन आपकी बनी हुई है, ये देखिए ये लाइन आपकी जो जा रही है ये, ठीक है, ये और इंटरनेशनल बॉर्डर ये आपका, ये इंटरनेशनल बॉर्डर आपका है, ठीक है। तो यही चीज़ें आपकी एक तरह से समझ लीजिए, यही कच्छ के रण का यही क्षेत्र है, यही विवाद का विषय है, ठीक है। भारत का ये क्षेत्र, ये भारत के अधीन आता है ये क्षेत्र, इंडिया इधर पड़ता है और इधर आपका पाकिस्तान पड़ता है, ठीक है, पाकिस्तान पड़ता है, ये पाकिस्तान का सिंध प्रांत आपको दिया हुआ है, ठीक है। चलिए, और इसके बाद क्या रहा है ग्रीन लाइन, ये जो कह रहा है ना भारत का, और पूछ लेगा देखिए क्वेश्चन ये भी ध्यान रखिएगा कि जो आपको देखिए यहाँ पे कई सारी चीज़ें हैं, मैं आपको थोड़ा बता दूँ। ये जो नाम लिखा हुआ है यहाँ पे देखिए सर क्रीक लिखा हुआ है, तो सर क्रीक रेखा इसे कहा जाता है, और इस वाली लाइन को है ग्रीन लाइन भी कहा जाता है दोस्तों, ठीक है, ग्रीन लाइन। तो थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा कि ग्रीन लाइन क्या चीज़ है, तो ग्रीन लाइन भी कहाँ पड़ती है, तो ये चीज़ आप लोग थोड़ा देखिएगा। यानी ये सुरक्षित रेखा, ग्रीन लाइन का मतलब है ये बाकी का उधर का विवादित रहता है, ग्रीन लाइन ये आपका सुरक्षित जोन वाला क्षेत्र बना हुआ है, ठीक है। तो थोड़ा ध्यान रखिएगा इस बात को भी, ठीक है। ये कच्छ है, ठीक है। और कोरी क्रीक के बारे में बात करता है, देखिए मैंने अभी आपको यहाँ पे हाईलाइट किया था, कोरी क्रीक भी देख लीजिएगा कहाँ पड़ता है, तो ये भी थोड़ा ध्यान रखिएगा। कोरी क्रीक अथवा निवेशिका एक ज्वारीय संरचना होती है, ये बात ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन कभी कभी इससे भी पूछे, पूछा है कि जो कोरी क्रीक है जिसे निवेशिका के नाम से भी जाना जाता है, यही कोरी क्रीक दोस्तों, ये कोरी क्रीक इसको हिंदी में कहा जाएगा निवेशिका, निवेशिका। ये क्या है, एक ज्वारीय क्रीक है। कैसा है, ज्वारीय, ज्वारीय क्रीक है ये, ठीक है दोस्तों। तो थोड़ा सा इसके संदर्भ में कुछ डिटेल बातें थी, उम्मीद है कि आपको समझ में आई होंगी। आइए अगले प्रश्न पे आते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, ये आपको बताना है। सही में कह रहा है सॉलसेट द्वीप भारत के पूर्वी तटीय महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। दूसरा कह रहा है मुंबई तथा थाने नगर इसी पर उपस्थित हैं, स्थित होना चाहिए था, उपस्थित यहाँ शब्द यूज कर रहा है, ठीक है, स्थित होना चाहिए, यहाँ पे गलत लिखा हुआ है, स्थित, ठीक है, स्थित है। तो कह रहा है सॉलसेट द्वीप भारत के देखिए पूर्वी तट कह रहा है, महाराष्ट्र क्या पूर्वी तट पे है मित्रों? नहीं है, बिल्कुल नहीं है। तो ये तो स्टेटमेंट गलत हो जा रहा है। अगर यही पश्चिमी तट, यहाँ पर पश्चिमी तट होता तो ये करेक्ट हो जाता है। दूसरा कह रहा था महाराष्ट्र मुंबई थाने नगर इसी पर स्थित है, बिल्कुल ये स्थित है, ये सही है, ये गलत है, पहला स्टेटमेंट गलत है, दूसरा सही है, तो इसमें से जो भी हो जाएगा पहला गलत है, दूसरा सही है, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा आपका। अगले प्रश्न पे आते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में प्रवाल भित्ति नहीं पाई जाती है, ये आपको बताना है। प्रवाल भित्ति कहाँ पर नहीं पाई जाती है? पहला कह रहा है कैबे की खाड़ी में, दूसरा कह रहा है मन्नार की खाड़ी में, तीसरा कह रहा है कच्छ की खाड़ी में, चौथा कह रहा है कि लक्षद्वीप और मिनिकाय द्वीप। तो बताइए जरा सा, काफ़ी प्रश्नों में इस पे बारे में चर्चा हुई है दोस्तों कि कहाँ नहीं पाया जाता। तो देखिए मन्नार की खाड़ी हंड्रेड परसेंट आपको मिलेगा कि जो है पाए जाते हैं, ठीक है। और दूसरा कच्छ की खाड़ी बिल्कुल यहाँ पर है आपको। तीसरा आपका है लक्षद्वीप और मिनिकाय, ये भी बिल्कुल आपको मिलता है। तो भारत के ये जो क्षेत्र आपके हैं यहाँ पर बहुत अच्छी तरीके से आप जान लीजिए कि इन सभी जगहों पर आपके पाए जाते हैं क्या प्रवाल भित्तियाँ, बहुत यानी कोरल रीफ जिसे आप लोग इंग्लिश में कहते हैं कोरल रीफ और रीफ, और हिंदी में प्रवाल भित्तियों के नाम से जाना जाता है, आप जानते हैं आप लोग, ठीक है। ये मिलता कहाँ कहाँ है? भारत के इन क्षेत्रों के अलावा अगर देखेंगे तो निकोबार में मिलेगा आपको, निकोबार ध्यान में से रखिएगा, निकोबार, ठीक है, अंडमान निकोबार वाले क्षेत्रों में भी मिलता है, ठीक है। इसके अलावा महाराष्ट्र का एक क्षेत्र पड़ता है मालवन, मालवन महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र का द्वीप है महाराष्ट्र का मालवन, याद रखिएगा दोस्तों इसको, मालवन एवं कच्छ की खाड़ी में पाया जाता है। तो कच्छ हो जाएगा, मन्नार हो जाएगा, कच्छ हो जाएगा, लक्षद्वीप हो जाएगा, ठीक है, और निकोबार, ठीक है, मैंने बताया ना अभी आपको निकोबार यानी कि लक्ष्य, लक्ष्य अंडमान निकोबार, ठीक है। यहाँ, यहाँ पर देखिए शब्द ये लक्षद्वीप क्या था, तो अंडमान निकोबार, आप ऐसे कर लीजिए अंडमान निकोबार, ठीक है, ऐसे समझ लीजिए कि अंडमान निकोबार में भी आपको मिलता है, महाराष्ट्र के मालवन में भी मिलता है आपको, मालवन द्वीप है वहाँ पे भी मिलता है, कैबे की खाड़ी में नहीं मिलता है दोस्तों, ठीक है, ये आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक।
और कैबे आपका पड़ता कहाँ है ये भी जान लीजिए, गुजरात। गुजरात में ये नहीं, यहाँ नहीं मिलता है, ठीक है दोस्तों। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं दोस्तों। निम्नलिखित में से कौन सा अपतटीय द्वीप की श्रेणी में नहीं आता है? अपतटीय द्वीप की श्रेणी में नहीं आता, ये आपको बताना है कौन सा, यानी कि अपतटीय द्वीप नहीं है, ये कहने का सेंस है यहाँ पर। कह रहा है भटकल, भाटकल, ठीक है। दूसरा कह रहा है अरनाला, तीसरा कह रहा है मिनिकाय, चौथा कह रहा है हेनरी, ठीक है। तो देखिए मिनिकाय जो द्वीप अभी आप लोगों ने ग्लोब में देखा था, ये सुदूरवर्ती द्वीप की श्रेणी में आता है। मिनिकाय कहाँ मतलब सुदूर, सुदूरवर्ती द्वीप किस श्रेणी में आता है, ये नहीं है आपका। आप तटीय यानी तट के पास, ठीक। अब आप लोगों के लिए एक वर्क मैं दे दे रहा हूँ, ये भटकल, अरनाला और हेनरी ये कहाँ पड़ते हैं दोस्तों, ये आप लोग बता दीजिएगा, ठीक है। चलिए मैं एक आपको बता देता हूँ, भटकल द्वीप जो आपका पड़ता है ये मैंगलोर के तट पे आपको मिलता है, ठीक है। मैंगलोर आप देख रहे हैं कर्नाटका, ठीक है। ये मैंगलोर भटकल है, मैंगलोर यानी कर्नाटका कह सकते हैं, कर्नाटका, कर्नाटका के मंगलौर, ठीक है, मंगलौर के पास पड़ता है। आप चलिए दो काम हमारा कर दीजिए, आप अपना ही कर लीजिए कि अरनाला और हेनरी कहाँ पढ़ते हैं। ये आप लोग अगर इंटरेस्टेड हैं पढ़ाई को लेकर के, सीरियस ज़रा से भी हैं, तो आप हमको कमेंट बॉक्स में लिख करके आप जवाब दीजिए कि हेनरी और अरनाला भारत के किस एक तरह से कहिए राज्य के तटवर्ती अपतटीय क्षेत्र हैं आपको, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं दोस्तों। कह रहे हैं निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, ये आपको बताना है। भारत का सबसे बड़ा नगर मुंबई है जो कि एक द्वीप पर निर्मित है, ठीक। दूसरा कह रहा है पोर्ट ब्लेयर का कुल क्षेत्रफल मुंबई के क्षेत्रफल से अधिक है, परंतु नगरीय क्षेत्र की दृष्टि से मुंबई का क्षेत्रफल पोर्ट ब्लेयर के क्षेत्रफल से अधिक है, ठीक है। तो ये बात आपको कही है। तीसरा भी ऑप्शन है, देखिए भारत का सर्वाधिक आबादी वाला द्वीप सालसेट द्वीप है जिस पर मुंबई शहर स्थित है। और चौथा कह रहा है उपरोक्त में से सभी, ठीक है। तो आपको बताना है कि इसमें से क्या-क्या सही है, सही आपको बताना है। तो देख लीजिए दोस्तों, पहला कह रहा है भारत का सबसे बड़ा, भारत का जो कह रहा है सबसे बड़ा नगर मुंबई है जो कि एक द्वीप, द्वीप पर निर्मित है, बिल्कुल सही है कह रहा है। पोर्ट ब्लेयर के कुल क्षेत्रफल, ठीक है, पोर्ट ब्लेयर जो कह रहा है पोर्ट ब्लेयर के कुल क्षेत्रफल मुंबई के क्षेत्रफल से अधिक है, परंतु नगरीय क्षेत्र की दृष्टि से मुंबई क्षेत्रफल, क्षेत्रफल पोर्ट ब्लेयर के क्षेत्रफल से किसके बाद नगरीय क्षेत्र के दृष्टिकोण की बात कर रहा है, परंतु नगरीय क्षेत्र की दृष्टि से मुंबई का क्षेत्रफल पोर्ट ब्लेयर के क्षेत्रफल से अधिक है, बिल्कुल ये भी सही है आपका स्टेटमेंट है, दोनों स्टेटमेंट सही हैं। और तीसरा जो कह रहा है भारत का सर्वाधिक आबादी वाला द्वीप सालसेट द्वीप है जिस पर मुंबई शहर स्थित है, बिल्कुल सही है। और उपरोक्त में से सही, तो यहाँ पर ऑप्शन ये हो जाएगा आपका उपयुक्त सभी है आपका सही हो जाएगा। तो यहाँ पर कहना क्या है कि सालसेट द्वीप जो है विश्व का भी सबसे बड़ा आबादी वाला देश है, ये भी जान लीजिए आप लोग कि सबसे ज़्यादा आबादी वाला विश्व का, ऐसे यहाँ पर देख लीजिए, मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ विश्व का विश्व का सबसे अधिक, अधिक आबादी वाला द्वीप जो है, अगर कोई पूछे तो आप क्या कहेंगे? सॉलसेट द्वीप, सॉलसेट द्वीप, ठीक है, सबसे ज़्यादा ये विश्व स्तर का है दोस्तों। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं। तो सभी सही हैं दोस्तों, यहाँ पर उपरोक्त सभी सही हैं, ये दे रहा है आपको। और यहाँ पर देखिए कुछ केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में मैप है, तो आप देख लीजिएगा इसके बारे में कि कहाँ क्या क्या चीज़ें हैं। ये आपके जीवन का एक अभिन्न हिस्सा है दोस्तों ज्योग्राफी, चाहे आप किसी भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो, मैप की आपको ठीक ठाक नॉलेज होनी चाहिए। कम से कम इतनी जानकारी तो हो कौन सा स्टेट कहाँ पे है, कौन सा द्वीप कहाँ पर है। ये चीज़ें अगर आपको पता होंगी तो बहुत सारे प्रश्नों को आप आसानी से सॉल्व कर लेंगे। आइए अगले प्रश्न पर चलते हैं। नीचे दिए गए द्वीप तथा उनकी अवस्थिति के आधार पर कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है, ये आपको बताना है कि नीचे दिए गए द्वीप तथा उनकी अवस्थिति के आधार पर कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है। ठीक, तो आपको बताना है कि कौन सा क्या है। पहले कह रहा है वेयंत सुयोधर, वेयंत सुयोधर नहीं सयोधर है ये दोस्तों, यहाँ पर होना चाहिए सयोधर, चलो ठीक है कोई बात नहीं है। वेयंत सुयोधर ये कहाँ पर स्थित है, ये इसकी लोकेशन बता रहा है कच्छ की खाड़ी। दूसरा कह रहा है परम, खंभात की खाड़ी बता रहा है। तीसरा कह रहा है द्वारका, अरब सागर बता रहा है। तीसरा कह रहा है दीव, दमन और दीव वाला द्वीप के बारे में कह रहा है, कह रहा है मालाबार तट कह रहा है। तो आपको कौन सा सुमेलित नहीं है ये बताना है। तो वेयंत सयोधर जो द्वीप है वो कच्छ की खाड़ी में है, ये बिल्कुल सही है। दूसरा कह रहा है पीरम जो द्वीप है वो खंभात की खाड़ी में, ये भी आपका सही है। और तीसरा कह रहा है द्वारका अरब सागर, ये भी सही है। चौथा कह रहा है जो द्वीप दमन द्वीप, कह रहा है मालाबार तट, ये बिल्कुल गलत है दोस्तों, यहाँ काठियावाड़ तट होना चाहिए, काठियावाड़ तट गुजरात में पड़ता है, काठियावाड़ तट यहाँ पर पड़ता है ये द्वीप, दमन द्वीप। ठीक है दोस्तों, यही एक सुमेलित नहीं था, बाकी सभी सुमेलित थे दोस्तों। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है ये आपको बताना है, तो कूट में आपको बताना है, जवाब देना है। चलिए बताते हैं। विदर्भ महाराष्ट्र के उत्तर पश्चिम प्रदेश में प्रादेशिक क्षेत्र है। दूसरा कह रहा है वर्तमान में विदर्भ क्षेत्र के अंतर्गत नागपुर, अमरावती दो डिवीजन आते हैं। तीसरा कह रहा है लातूर महाराष्ट्र राज्य का एक जिला है जिसका मुख्यालय लातूर ही है। तो आपको ये जवाब देना है कि कौन कौन से सही हैं आपको। चलिए देखिए दोस्तों, पहला कह रहा है विदर्भ के बारे में। विदर्भ महाराष्ट्र राज्य का उत्तर पश्चिमी प्रदेश प्रा, प्रादेशिक क्षेत्र है, ये गलत है, ये महाराष्ट्र के उत्तर पूर्व में है दोस्तों, उत्तर पूर्व में, उत्तर पश्चिम में नहीं है, तो इस उत्तर पश्चिम के नाते ये गलत हो जा रहा है, नहीं तो ये अन्यथा ये सही रहता।
दूसरा कह रहा है जो वर्तमान में विदर्भ क्षेत्र के अंतर्गत नागपुर और अमरावती दोनों डिवीजन आते हैं, बिल्कुल सही बात कह रहे हैं ये। तीसरे में कह रहे हैं लातूर महाराष्ट्र राज्य का एक जिला है जिसका मुख्यालय लातूर ही है, ये भी आपका सही है। तो इस आधार पर अगर आप देखेंगे तो आपके सभी यहाँ पर दोनों बाकी से सही हो जाते हैं, यानी दूसरा तीसरा सही हो जाता है। तो ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, बी करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं। अगला प्रश्न आपका है, निम्नलिखित कथनों में कौन सा गलत है? ये गलत कथन आपको बताना है। चलिए कहते हैं कर्नाटका का जनसंख्या विश्व के में विश्व से आठवां जनसंख्या, सॉरी कर्नाटक भारत का जनसंख्या की दृष्टि से आठवां और क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य है, छठा सबसे बड़ा राज्य है, ये आपको बताना है। तो ये क्या सही है या गलत है? दूसरा कह रहा है आपको सूचना प्रौद्योगिकी के केंद्र होने के कारण इस राज्य को सिलिकॉन स्टेट जैसे नामों से पुकारा जाता है, ये तो बिल्कुल सही आपकी बात लग रही है। तीसरा कह रहा है मलनाड कर्नाटक का एक पठारी प्रदेश है जो घने जंगलों से आच्छादित है, ठीक है। मलनाड जो है घने जंगलों से कह रहा है ये आपको स्थित है। तीसरा कह रहा है कर्नाटक की सीमा कुल छह राज्यों से लगती है, ठीक है। तो देख लीजिए दोस्तों यहाँ पर कौन-कौन सा सही है, इसमें से आपको एक कोई गलत बताना है, निश्चित तौर से कोई एक ही गलत है। तो आप जान लीजिए यहाँ पर जो कह रहा है आपका मलनाड कर्नाटक का एक पठारी प्रदेश है जो घने जंगलों से घिरा हुआ है। जी नहीं, ये पहाड़ी प्रदेश है, घने जंगलों से नहीं है, ये पठारी नहीं बल्कि पहाड़ी है, पहाड़ी प्रदेश है, ठीक है, जो घने जंगलों से आच्छादित है। ये तो बात सही है, घने जंगलों से आच्छादित है, बट ये पठारी नहीं, ये पहाड़ी है। मलनाड जो है कर्नाटका की एक पहाड़ी क्षेत्र है जो कि घने जंगलों से आच्छादित है, ठीक है दोस्तों। तो इस आधार पर तब ये सही हो जाएगा, यही आपका गलत हो गया, बाकी सभी दिए हैं। कर्नाटक छह राज्यों से सीमा लगाता है, ये भी आपका सही है। सूचना प्रौद्योगिकी वाला तो आप जानते ही हैं। पहला था कर्नाटक जनसंख्या की दृष्टि से भारत का आठवां राज्य है, जी हाँ बिल्कुल सही है, जनसंख्या की दृष्टि से आठवां है और क्षेत्रफल की दृष्टि से छठा है, ठीक है। चलिए मैं आपको थोड़ा सा स्टेटों के बारे में बता देता हूँ कि सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल के आधार पर अगर आप देखेंगे, ये क्षेत्रफल के आधार पर देखेंगे तो कौन सा राज्य आपका सबसे पहले पड़ेगा, तो आप लोग देख लीजिएगा ज़रा। राजस्थान नंबर एक पे आएंगे, राजस्थान भैया अपने नंबर एक पे आएंगे। चलिए मैं कलर ले लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पर अगर देखेंगे तो नंबर एक पे आपका है जाएगा कौन सा, राजस्थान। राजस्थान नंबर एक पे आ जाएगा दोस्तों आपका, ठीक है। राजस्थान मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ, ठीक है। चलिए राजस्थान जो आपका हो जाएगा ये कौन किस दृष्टिकोण पर है दोस्तों, क्षेत्रफल के आधार पर। ये बहुत बार पूछता है क्वेश्चन, इससे घुमा घुमा के पूछेगा। पहला है राजस्थान, राजस्थान राजस्थान नंबर एक पे है। दूसरे नंबर पर आपका पता है महाराष्ट्र, ठीक है, नहीं सॉरी मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश दोस्तों सॉरी। तीसरे नंबर पर है महाराष्ट्र, ठीक है, महाराष्ट्र। चौथे नंबर पर आपका यूपी आएगा, ठीक है, उत्तर प्रदेश आएगा। और पांचवें नंबर पर अगर बात करेंगे गुजरात आएगा आपका, गुजरात, ठीक है, गुजरात पाँचवें नंबर पे है। छठे नंबर की बात अगर हम लोग कर लेते हैं तो आपका पड़ेगा क्या, कर्नाटका, अभी बात हुई कर्नाटका, कर्नाटका का नंबर आएगा। और सातवें नंबर पे बात करेंगे तो अरुणाचल प्रदेश की बात हो जाएगी, अरुणाचल, अरुणाचल प्रदेश, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश हो जाएगी। और इसके बाद अगर बात करेंगे हम लोग छठे नंबर की बात करेंगे तो सॉरी आठवें नंबर की बात करेंगे तो उड़ीसा, उड़ीसा, ठीक है, उड़ीसा। और नौवें नंबर पे अगर आप बात करेंगे तो छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़। और दसवें नंबर पर मैं बात कर ले रहा हूँ तो अपने भैया तमिलनाडु भैया हैं, तमिलनाडु, तमिल, तमिलनाडु, चलिए मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ तमिलनाडु, तमिलनाडु, ये दसवें नंबर के हैं। तो इस तरह से आपको क्रम पता हो गया होगा दोस्तों। क्षेत्रफल में सबसे पहले नंबर पर राजस्थान है, दूसरे नंबर पर मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश है, तीसरे नंबर महाराष्ट्र है, चौथे पे उत्तर प्रदेश है, पांचवें पे आपका गुजरात है, छठे पे आपका कर्नाटका है, सातवें पे आपका अरुणाचल प्रदेश है, आठवें पे उड़ीसा है, और नौवें पे छत्तीसगढ़ है, और दसवें नंबर पर आपका तमिलनाडु है। ये तो बात हो गई आपकी क्षेत्रफल की दृष्टि से। अब बात कर लेते हैं जनसंख्या की दृष्टि से, जनसंख्या की दृष्टि से जनसंख्या नंबर एक पे कौन है अपना, उत्तर प्रदेश सबसे नंबर एक पे स्थान पर है। दूसरे नंबर पर बात कर लेंगे तो महाराष्ट्र है, एम एच मैं कर दे रहा हूँ महाराष्ट्र। तीसरे नंबर पर अगर बात कर लेते हैं तो बिहार आ जाएँगे अपना, बिहार, ठीक है। चौथे नंबर पर अगर बात कर लेते हैं तो वेस्ट बंगाल यानी पश्चिम बंगाल आ जाएगा, पश्चिम बंगाल, वेस्ट बंगाल जिसे आप कहते हैं। पाँचवें नंबर पर अगर बात कर लेंगे तो मध्य प्रदेश अपने आ जाएंगे। छठे नंबर पर तमिलनाडु आ जाएगा, ठीक है। सातवें नंबर पर आपका राजस्थान है, राजस्थान, ठीक है, राजस्थान हो जाएगा। आठवें नंबर पर कर्नाटका है, कर्नाटका अभी बात हुई थी कर्नाटका भाई के बारे में। और नौवें नंबर की अगर बात करेंगे तो गुजरात आपका आएगा, गुजरात, गुजरात, ठीक। और दस नंबर की बात करेंगे तो आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश, ठीक है, ओके, ठीक। इस तरह से आपका दस हो गए आपकी जनसंख्या के आधार पर, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं दोस्तों। ट्वेल्व नंबर प्रश्न कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, ये आपको बताना है, ठीक है। पहला कह रहा है आपका कि पाट आंचल छोटा नागपुर प्रदेश में अवस्थित है। दूसरा कह रहा है छोटा नागपुर पठार पूर्वी भारत में स्थित एक पठार है। तीसरा कह रहा है आपका झारखंड राज्य का अधिकतर हिस्सा एक पश्चिमी अधिकतर हिस्सा एवं पश्चिम बंगाल, बिहार, छत्तीसगढ़ के कुछ भाग इस पठार में आते हैं। और चौथा कह रहा है आपका इसके पूर्व में सिंधु गंगा का मैदान और दक्षिण में महानदी, इसका कुल क्षेत्रफल पैंसठ हज़ार वर्ग किलोमीटर है, ये कह रहा है आपका। तो इसमें से आप देख लीजिए कि कौन सा सही है। तो ये डिटेल अच्छी तरीके से आप समझ लीजिए। ये सभी बातें जो कही जा रही हैं सभी सही है। पंचाट अंचल छोटा नागपुर पठार में अवस्थित है, बिल्कुल सही है। छोटा नागपुर पठार पूर्वी भारत में स्थित पठार है, ये तो बिल्कुल आप आसानी से बताने वाले हैं। तीसरे वाले में थोड़ा कंफ्यूजन आपको रहा होगा, झारखंड राज्य का अधिकतर हिस्सा जो है पश्चिम बंगाल, बिहार, छत्तीसगढ़ के कुछ भागों में विस्तृत है, बिल्कुल सही है। और इसके अलावा जो कह रहा है सिंधु गंगा का मैदान दक्षिण में महानदी, इसका कुल क्षेत्रफल जो है पैंसठ हज़ार वर्ग किलोमीटर है, ये बिल्कुल सही है। यानी सभी ऑप्शन यहाँ पर दोस्तों करेक्ट दिए गए हैं, ये सभी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएंगे। तो ये चीज़ थोड़ी सी आपको छोटा नागपुर पठार के बारे में यहाँ पर संभवतः देखने को मिलेगी। आइए देखते हैं छोटा नागपुर पठार के बारे में। पठारों का फिगर है, बहुत ही बेहतरीन है दोस्तों, ये आपको एग्जाम में ज़रूर ज़रूर आपको हेल्प करेगा। एक बार इसको समझ लीजिएगा। ये आपका छोटा नागपुर पठार है। अब आप स्टेट्स को यहाँ पे देख लीजिएगा, बाकी और भी तमाम सारे जो पठार हैं उनके नाम यहाँ पर मेंशन किए गए हैं। तो आप लोग अगर चाहें, चाहिए क्या मतलब दोस्तों इसको पढ़ लीजिए, मेरी सलाह आपको है कि अच्छी तरीके से पठारों को पढ़ लीजिए, जिससे कि आपका एक कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ जाए। ठीक है दोस्तों, तो इसको शॉर्ट स्क्रीन कर लीजिएगा आप लोग, ठीक है, शॉर्ट स्क्रीन कर लीजिए, ये आपको बहुत ही उपयोगी होने वाला है। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं। कह रहा है कि कौन सा कथन सही है, ठीक है, यहाँ पे बताना है सही स्टेटमेंट आपका कौन सा सही है। पहला कह आंध्र प्रदेश के कुल्लूर की खान से ही विश्व प्रसिद्ध कोहिनूर हीरा प्राप्त किया गया था। दूसरा कह रहा है इस राज्य को भारत का कोहिनूर कहा जाता है। तो इसमें से कौन से स्टेटमेंट सही है कौन से गलत है ये बता दीजिए आप। देखिए दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट दिए गए हैं दोस्तों, तो सभी इसमें से सही है। और आंध्र प्रदेश के कोल्लूर की खान से ही विश्व प्रसिद्ध जो है कोहिनूर हीरा प्राप्त किया गया था, इसी कारण से इस राज्य को भारत का कोहिनूर कहा जाता है, ये तो आपको पता ही होगा। चलिए नहीं जानते थे तो यहाँ पे ऑप्शन सभी का हो जाएगा, तो आप जान गए। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं दोस्तों। कह रहा है मणिपुर की, मणिपुर के कुछ लोग आ, लोग लटकी हुई गाद से बधे अपतृण और चढ़ती वनस्पति के तैरते हुए द्वीपों पर बने हुए मकानों में रहते हैं, इन द्वीपों को क्या कहते हैं दोस्तों? ये बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया प्रश्न आपका है, तो आप बता दीजिए। कह रहा है तिपिस, और चौथा दूसरा कह रहा है बरखा बरखानस, और तीसरा कह रहा है आपका फूमिड, और चौथा कह रहा है इजबा। ठीक है, ये तैरता पार्क के नाम से भी जाना जाता है दोस्तों। तो यहाँ पर जो है आपका फूमिड है, इसे फूमिड कहा जाता है। ठीक है, फूमिड, ये आपका लिखा हुआ है क्या, फूमिड की जो होगी इस तरह से रहेगा, फूमडी, फुमडी इसको कहा जाता है, फूमिड लिखा हुआ है यहाँ पे, ये गलत है। यहाँ पर फूमिड अगर भी आ जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं, वैसे है पूरा सही शब्द आपका फुमडी, फुमडी कहा जाता है। ये तैरता हुआ पार्क होता है। ठीक है, लोकटक झील में तैरते तैरने वाले इसको द्वीप के नाम से भी जाना जाता है। ध्यान से समझिएगा, इसको द्वीप कहा जाता है, तैरता द्वीप कहा जाता है। तो फुमिड मणिपुर के लोकटक झील में तैरता तैरने वाले द्वीपों को कहा जाता है फूमिड, फूमिड। ठीक है, फुमडी, फुमडी यहाँ पे कहा जाता है, फूमिड लिखा हुआ है, सॉरी दोस्तों माफ़ करिएगा, बार बार मुझसे फूमिड निकल रहा है, जबकि होना क्या चाहिए फुमडी, यहाँ पे त्रुटिपूर्ण लिखा हुआ है दोस्तों फुमडी।
ठीक है, तो ये लोकटक झील के बारे में आप जान रहे हैं, पूछता है एग्जाम में बार बार कि लोकटक झील मतलब या किस झील में तैरते हुए मतलब जो है द्वीप पाए जाते हैं, तो ये पूछेगा तो आप बताएंगे। या तैरता हुआ पार्क या नेशनल पार्क, तैरता हुआ नेशनल पार्क कहाँ पाया जाता है, तो आप बताएंगे क्या, मणिपुर में। ठीक है, तो ये बात ध्यान रखिएगा। और ये इसी तरह से कुछ अपना कृषि करते हैं, इसी में अपनी नौकाओं में रह करके अपना जीवन यापन करते हैं और बड़ा ही महत्वपूर्ण है। और इसको आप लोग जान ही रहे हैं कि इसे फुमडी द्वीप के नाम से जाना जाता है। ठीक, चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? पहला कह रहा है कि औरंगाबाद महाराष्ट्र, दूसरा कह रहा है पालनपुर गुजरात, तीसरा कह रहा है हुबली पश्चिम बंगाल, चौथा कह रहा है गुट्टू गुंटूर आंध्र प्रदेश। ये कौन सा नहीं सुमेलित है? तो देखिए औरंगाबाद महाराष्ट्र बिल्कुल सही है। फिर कह रहा है पालनपुर गुजरात, ये भी सही है। हुबली, ठीक है, जो पश्चिम बंगाल कह रहा है, ये हुगली नदी पश्चिम बंगाल में हुबली नहीं है, पश्चिम बंगाल में क्या है, हुगली नदी, हुगली नदी है दोस्तों। ये हुबली जो पड़ता है वो पड़ता है कर्नाटक में, कर्नाटक में पड़ता है। और गुंटूर आंध्र प्रदेश ये सही है, तो यानी कि यहाँ पर आपका गलत तीसरा ऑप्शन केवल होगा, बाकी सभी सही है। अगला क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है, ये आपको बताना है। छत्तीसगढ़ जो है, छत्तीसगढ़ के बारे में कह रहा है, छत्तीसगढ़ मैदान, छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ मैदान। फिर कह रहा है झारखंड छोटा नागपुर पठार, तीसरा कह रहा है महाराष्ट्र वृक्ष छाया प्रदेश और आंध्र प्रदेश मालन। ठीक है, तो यहाँ पर क्या नहीं सुमेलित है ये आपको बताना है। तो ये आपका छत्तीसगढ़ बिल्कुल करेक्ट है, छत्तीसगढ़ मैदान, झारखंड भी आपका छोटा नागपुर पठार ये भी सही है, और वृक्ष छाया प्रदेश तो आपको जानते हैं विदर्भ वाला क्षेत्र जो आपने देखा है वो आपको मिला है। आंध्र प्रदेश में कह रहा है मलनाड, मलनाड मैंने अभी आपको पिछले प्रश्न में बताया था, मलनाड के बारे में भी आया था। मलनाड आंध्र प्रदेश में नहीं पड़ता, यह पड़ता कहाँ है, कर्नाटका में, कर्नाटका में क्या है, एक पहाड़ी है, मैंने बताया था, बार बार पूछा है पहाड़ी, तो ये बात ध्यान रखिए, कर्नाटका की मलनाड पहाड़ी जो है ये महत्वपूर्ण है। और ये कैसा है, घना जंगलों से आच्छादित है, इसी के बारे में हुई थी ना, घने जंगल है यहाँ पर, घने जंगल, ठीक है, घने जंगलों से आच्छादित है, मलनाड कर्नाटक का क्षेत्र है। ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। चलिए दोस्तों, बार बार मलनाड आया है तो मलनाड को आप याद कर लें। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में नहीं सम्मिलित है कौन सा, किसका भाग, हरियाणा का भाग सम्मिलित है कि नहीं है, बताइए, बिल्कुल है। दूसरा कह रहा है पंजाब का भाग, तीसरा कह रहा है राजस्थान का भाग, चौथा कह रहा है उत्तर प्रदेश का भाग। तो यही पंजाब का भाग नहीं शामिल है दोस्तों, बाकी सभी भाग शामिल है, ये करेक्ट है। बहुत ही आसान प्रश्न है, इस नाते मैंने थोड़ा जल्दी से बता दिया। अब देख लीजिए क्या कह रहा है यहाँ पर, ये जो क्षेत्र आपका दे रहा है नेशनल कैपिटल रेंज के बारे में है यहाँ पर, और यहाँ प्रश्न में आपको जो पूछा था राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में सम्मिलित नहीं है, तो वो आपको बताना था। यहाँ पर देख लीजिए, ये आपका पूरा तरह से ये पड़ेगा क्या, यहाँ पर देख लीजिए, ये हरियाणा का क्षेत्र पूरी तरह से घिरा हुआ है, हरियाणा है ये, ठीक है। हरियाणा जो है पंजाब को रोक देता है। जस्ट मिनट, मैं आपको बताना ही चाह रहा हूँ। यहाँ पर देखिए पूरा ये हरा वाला जो हिस्सा दिख रहा है ना, ये हरियाणा का हिस्सा है, ठीक है। तो हरियाणा इसी नाते इसको ढक लिए है। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो नीचे आपका जो पड़ता है ये जो नीला वाला कलर है, ये वाला कलर, देखिए मैं यहाँ कर दिया वाला कलर राजस्थान है, ये आपका कहाँ पड़ता है, आंध्र प्रदेश पड़ता है, ठीक ठीक है। ये वाला जो क्षेत्र, सॉरी ये यूपी का क्षेत्र पड़ेगा दोस्तों, ये यूपी का, सॉरी माफ़ करिएगा दोस्तों, ये यूपी का पूरा क्षेत्र आपका पड़ेगा, ठीक है। तो इस तरह से आपका चला जाएगा ये क्षेत्र। देखिए डिस्ट्रिक्ट भी दिया है ना, मेरठ दिया है, शामली दिया है, ये सब जो डिस्ट्रिक्ट है इससे आप आसानी से समझ लेंगे। तो इसको एक बार शॉर्ट स्क्रीन कर लीजिएगा, दिल्ली को आप पूरी तरह से देख लीजिएगा कि कैसे कैसे दिल्ली की क्या लोकेशन है और इसके नियरेस्ट ये सारे। देखिए एक बात बता दूं, यहाँ पर ये एनसीआर का एरिया, एनसीआर, एनसीआर यहाँ पर देखिए लिखा भी है, मैं आपको थोड़ा समझा दूँ। यहाँ पर देखिए नेशनल कैपिटल रेंज जो है, एनसीआर इसी को कहा जाता है, national capital range, sorry region कहलाता है दोस्तों, माफ़ करिएगा, region, region, national capital region, मैं छोटा कर दे रहा हूँ, ठीक है, नेशनल कैपिटल रीजन है आपका एनसीआर, ठीक है। तो ये एनसीआर पूरी तरह से ये है, तो हरियाणा पूरी तरह से एनसीआर में आता है, उत्तर प्रदेश के इतने जनपद आते हैं आपके, और इसके बाद राजस्थान का भी एक हिस्सा आता है। तो तीन आपके स्टेट हैं जो एनसीआर को कवर करते हैं। तो कौन-कौन अगर पूछेगा, इस तरह से कोई प्रश्न पूछता है तो वहाँ पर भी आप बताने की स्थिति में रहिएगा। हरियाणा, उत्तर प्रदेश, इसके अलावा राजस्थान, ये एनसीआर के हैं। और यहाँ का केवल दो ही डिस्ट्रिक्ट आता है, भरतपुर और अलवर, ये ध्यान रखिएगा। भरतपुर और अलवर पूछता है, कई बार प्रश्न पूछा है कि एनसीआर क्षेत्र में राजस्थान के कौन-कौन से कितने जनपद आते हैं, तो दो जनपद आपके आते हैं इसमें से, एक भरतपुर और दूसरा अलवर जनपद आपका इसके अंतर्गत आता है। चलिए प्रश्न, अगले प्रश्न पे आते हैं दोस्तों। यदि कोई व्यक्ति पश्चिम से पूरब की यात्रा करता है तो नीचे दी गए दिए हुए विकल्पों में से निम्न में निम्न आ, मिलने वाले सॉरी विकल्पों में से मिलने वाले चार नगरों ऑब्लिक शहरों का कौन सा सही क्रम होगा? ठीक है, यहाँ पर कह रहे हैं चार नगरों का क्रम दे रहा है, तो कौन सा विकल्प सही होगा जब यात्रा करेंगे आप कहाँ से कहाँ की, पश्चिम से पूरब की यात्रा करेंगे, यानी इंडिया में, भारत में पश्चिम से पूरब की ओर यात्रा करेंगे। पहला कह रहा है राजकोट, फिर दूसरा कह रहा है बड़ोदरा, तीसरा कह रहा है खड़गपुर और चौथा चौथा कह रहा है बिलासपुर। पहला क्या ये सही है, पश्चिम से पूरब ये सही जा रहा है आपका। दूसरा कह रहा है बीकानेर, अलीगढ़, दरभंगा, नौगांव, ठीक है। और तीसरा कह रहा है इंदौर, राउरकेला, अगरतला, जमशेदपुर। तीसरा कह रहा है, चौथा कह रहा है नासिक, औरंगाबाद, बहरामपुर और नांदेड़, ये बता रहा है। तो आप जान लीजिए दोस्तों, यहाँ पर आप पश्चिम से पूरब जाएंगे तो सबसे पहले आपका पड़ेगा क्या, बीकानेर, ठीक है। बीकानेर कहाँ पड़ता है, राजस्थान में, राजस्थान में, ठीक है। अलीगढ़ यूपी में पड़ता है, आप जानते हैं। दरभंगा आपका पड़ता है कहाँ पर, बिहार में पड़ता है आपका, बिहार में। और नौगांव आपका पड़ता है जो है असम में पड़ता है दोस्तों, असम। तो ये क्रम है, पश्चिम से पूरब जाएंगे तो ये क्रम बनेगा, बाकी के क्रम नहीं बनते हैं। तो आप इसको याद कर लीजिएगा दोस्तों कि स्टेट वाइज जो आपको अगर प्लेस याद होता तो आसानी से आप कर ले जाते हैं।
चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पे आते हैं। निम्न वाक्यों में कौन सा सही नहीं है? निम्न वाक्यों में कौन सा सही नहीं ये बताना है। पहला कह रहा है मध्य प्रदेश की सीमा सात राज्यों से लगी है। मध्य प्रदेश की सीमा सात राज्यों से लगी है, ठीक है। तो दूसरा कह रहा है मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल कर्क रेखा के दक्षिण में स्थित है, ठीक है। और तीसरा कह रहा है पंजाब राज्य की सीमा कुल चार राज्यों से लगी है। और फिर पांचवा कह रहा है, चौथा कह रहा है नामदफा राष्ट्रीय पार्क अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। तो कोई बताना आपको क्या है, कोई एक सुमेलित नहीं है। तो पहले आपको कौन सा बता देना है कि पहला क्या कह रहा है, पहले जवाब देखिए। मध्य प्रदेश की सीमा सात राज्यों से लगती है। तो क्या मध्य प्रदेश की सीमा सात राज्यों से लगती है दोस्तों? यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो मध्य प्रदेश की सीमा आपकी पड़ती है कहाँ से? मध्य प्रदेश पहले तो पड़ता है आपका यूपी, ठीक है। मध्य प्रदेश को अगर देखेंगे तो उत्तर प्रदेश में आपका आएगा, राजस्थान आपका है, राजस्थान होगा, फिर इसके बाद गुजरात होगा, गुजरात, ठीक है। गुजरात के बाद देखेंगे तो महाराष्ट्र आपका आ जाएगा तीसरे नंबर, चौथे नंबर पर, ठीक है, चौथे नंबर पर महाराष्ट्र होगा, महाराष्ट्र। महाराष्ट्र के बाद में आपका जो भी इसी से बटा हुआ मध्य प्रदेश है वो छत्तीसगढ़ हो जाएगा पाँचवें नंबर पे, छत्तीसगढ़। इसके बाद कोई नहीं पड़ता उत्तर प्रदेश के बाद, पाँच ही राज्य है यहाँ, सात कह रहा है दोस्तों, यही त्रुटि हो गई। यहाँ पर उत्तर प्रदेश पहला है, राजस्थान है, गुजरात है, महाराष्ट्र है और छत्तीसगढ़ है। इतने राज्यों से मध्य प्रदेश भाई साहब अपनी सीमा साझा करते हैं। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं, बाकी सभी सही दिए गए हैं दोस्तों। पंजाब चार राज्यों से करता है और नामदफा राष्ट्रीय पार्क जो है बार बार आपको मालूम होगा ये कहाँ पे पड़ता है आपका, अरुणाचल प्रदेश में, सही है। कह रहा है बीस नंबर प्रश्न में निम्नलिखित राज्यों में से किसका क्षेत्रफल सबसे कम है? क्षेत्रफल बताना है दोस्तों कि सबसे कम क्षेत्रफल किसका है? आंध्र प्रदेश, गुजरात, कर्नाटका, तमिलनाडु। अभी मैंने क्रम से आपको बताया है क्षेत्रफल के आधार पर, तो यहाँ पर बताया मैंने क्या है, सबसे ज़्यादा राजस्थान का बताया तो राजस्थान का जिक्र तो है नहीं, लेकिन इनमें से अगर बात कर लेते हैं हम लोग तो किसकी बात अगर करेंगे तो सबसे ज़्यादा किसका, सबसे कम क्षेत्रफल किसका आएगा, या ज़्यादा की बात करेंगे आंध्र प्रदेश का अगर देखेंगे तो सबसे ज़्यादा किसका है, आंध्र प्रदेश का देखेंगे तो कितना क्षेत्रफल है, या सबसे मैं बड़े की बात कर लेता हूँ सबसे क्रम में, तो गुजरात का क्षेत्रफल अगर इसमें से जितने दिए हुए हैं तो गुजरात का आपका क्षेत्रफल आएगा, पहले नंबर पे गुजरात आपका आ जाएगा, गुजरात, ठीक है। दूसरे नंबर पे आपका आएगा कर्नाटका आ जाएगा, गुजरात हो जाएगा, ये बड़ा है, फिर कर्नाटका, कर्नाटका, कर्नाटका के बाद आपका हो जाएगा आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश, और फिर इसके बाद में आपका हो जाएगा क्या, तमिलनाडु, तमिलनाडु। तो ये क्रम आपका आएगा। तो सबसे बड़ा यहाँ पे पूछा गया था क्या प्रश्न में कि कह रहा है आपको सबसे बड़े के बारे में पूछा था, क्षेत्रफल में सबसे कम है तो तमिलनाडु आपका सबसे कम है क्षेत्रफल, सबसे लास्ट में दसवें नंबर पर देखा था, तो आपको ऐसे भी याद होता तो आसानी से आप कर गए होते। चलिए अगले प्रश्न पे भारत का लगभग 30 प्रतिशत क्षेत्र तीन राज्यों में समाहित है। यह राज्य राज्य कौन से हैं जिसमें 30 प्रतिशत क्षेत्रफल को समाहित किया गया है? पहला कह रहा है राजस्थान, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश। तीसरा कह रहा है मध्य प्रदेश। देखिए क्षेत्रफल जब कह रहा है ना दोस्तों, तो ऊपर के जो तीनों राज्य हैं वही आपके हो जाएंगे। ऊपर के तीनों राज्य जो हो जाएंगे वो आपके वही हो जाएंगे। कौन कौन से राज्य आपके हो जाएंगे? राजस्थान आपका पहले नंबर पर हो जाएगा, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र, यानी तीसरा ऑप्शन राइट हो जाएगा। 22 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्रफल कौन सा में से कौन सा भारत के राज्यों का उनके क्षेत्रफल के अवरोही क्रम में, क्षेत्रफल के अवरोही क्रम में आपको चलना है। तो क्षेत्रफल अवरोही मतलब घटते हुए क्रम में चलना है। तो कह रहा है आपको, चलिए याद कर लिए होंगे उम्मीद करता हूँ आप लोग प्रश्न को। छत्तीस उत्तर उत्तराखंड, छत्तीसगढ़, अवरोही यानी घटना, तो क्या उत्तराखंड से छत्तीसगढ़ बड़ा है, हिमाचल प्रदेश हिमाचल प्रदेश से बड़ा है? तो ये तो गलत हो जाएगा, पहला तो बिल्कुल गलत है। फिर कह रहा है झारखंड, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़, ठीक है, ये कह रहा है। तीसरा कह रहा है छत्तीसगढ़, झारखंड, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड। फिर इसके बाद चौथा कह रहा है आपका कि हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, झारखंड और छत्तीसगढ़। तो यहाँ झारखंड से तो बड़ा है, उत्तराखंड से तो बड़ा है छत्तीसगढ़, तो ये तो हो ही नहीं सकता आपका। फिर कह रहा है झारखंड, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, ये भी नहीं होगा, ये भी गलत कर छत्तीसगढ़ होगा, झारखंड होगा, हिमाचल प्रदेश हो रहा, अरुणाचल प्रदेश, ये वाला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा दोस्तों। क्या हो जाएगा? सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल किसका? छत्तीसगढ़ का होगा, फिर उसके बाद झारखंड का होगा, फिर हिमाचल प्रदेश का होगा, then इसके बाद उत्तराखंड का आपका नंबर आएगा। ये क्रम आपका है, तो ध्यान रख लीजिएगा, छत्तीसगढ़, झारखंड, हिमाचल प्रदेश, then Uttarakhand. Uttarakhand तो बहुत छोटा है, तेरह जनपदों का एक, एक राज्य है ये। चलिए, पहाड़ी होने के नाते यहाँ पर जो है हिमालय की ऊंचाई होने के नाते, चूँकि शिवालिक हिमालय में स्थित होने के नाते इस राज्य को, इसको एक स्पेशली पहाड़ी राज्य बनाया गया। भारत में जनसंख्या के अनुसार तीसरा क्षेत्र एवं क्षेत्रफल में बारहवां राज्य कौन सा है? अब देखिए क्या कह रहा है, क्षेत्रफल में बारहवां राज्य कौन सा आपका है, इसके बारे में कह रहा है। तो आप लोगों ने जो पढ़ा था उसमें देखा था महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, कर्नाटका का तो नाम आपने सुना था ना कि रैंकिंग में कुछ ना कुछ थे। आठवें के बारे में आपने सुना था, छठे के बारे में सुना था, रैंक, रैंकिंग कुछ याद आ रही है आपको? उसके बाद आपने सुना था दूसरी और तीसरी रैंकिंग तो आप जान ही रहे हैं। कर्नाटका के बारे में भी आपने देखा, तो बचता क्या है? बिहार। यहाँ पर बिहार आपका ऑप्शन हो जाएगा। बिहार का रैंक बारहवां रैंक है बिहार का, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर रैंकिंग के आधार पर अगर देखते हैं तो यहाँ पर बिल्कुल आपका पड़ जाएगा, रैंकिंग के आधार पर यही चीज़ होगी। और आपका देखा है ना, कर्नाटका जो है छठे नंबर पर था, छठे नंबर पर, ठीक है, पहला, दूसरा और तीसरा नंबर ये था, छठे नंबर पर था, और ये बारहवें नंबर पर है, ठीक है, बारहवें नंबर पर।
ठीक है, अरे सॉरी, ये मध्य प्रदेश दूसरे नंबर पे होगा, मतलब है आपका, और तीसरे नंबर पे महाराष्ट्र है। थोड़ा सा क्षेत्रफल में लगभग उनतालीस वर्ग किलोमीटर का कुल क्षेत्रफल में अंतर है दोस्तों। तो इस नाते भ्रम की स्थिति बार बार क्रिएट हो जाती है, तो इसको आप ध्यान रखिएगा। ये नंबर एक दूसरे पे है और नंबर तीन पे महाराष्ट्र आपका है, ठीक है, और छः नंबर पे ये है आपका, और बारह नंबर पे ये है भैया आपके बिहार भाई, ठीक है, जनसंख्या में आपके तीसरे नंबर पे है ये। चलिए, असम कुल मिलाकर कितने राज्यों और उनके शासित प्रदेशों से घिरा हुआ है, ये आपको बताना है। तो असम के बारे में देखना है, तो असम तो बिल्कुल देख लीजिए। असम क्या करता है ना, ये जितने भी सेवन सिस्टर हैं दोस्तों, सभी राज्यों के साथ सीमा साझा करता है, ठीक है। असम की एक खासियत है, ये क्या करता है, अरुणाचल प्रदेश के नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, ठीक है, त्रिपुरा और इसके अलावा आपका मेघालय इससे करता है, इसके अलावा पश्चिम बंगाल से सीमा साझा करता है। तो इस तरह से सात राज्यों से सीमा साझा करता है। चूंकि सेवन सिस्टर में पश्चिम बंगाल नहीं आता है, लेकिन पश्चिम बंगाल का ये असम राज्य जो है उसे सीमा साझा करता है। इस तरह से आपका सात बन जाता है, सात राज्यों से सीमा साझा करता है। तो जवाब आपका क्या हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन सात वाला सही हो जाएगा। छत्तीसगढ़ की सीमा उभयनिष्ठ नहीं है, किसके साथ सीमा साझा नहीं करता है, कहने का मतलब छत्तीसगढ़ कह रहा है महाराष्ट्र के साथ, बिहार के साथ, उड़ीसा के साथ, आंध्र प्रदेश के साथ। तो ज़रा देख लीजिएगा, ये जो छत्तीसगढ़ है बिहार के साथ सीमा साझा नहीं करता, क्योंकि छत्तीसगढ़ उसका झारखंड जो है उसका हिस्सा आ जाता है, झारखंड वाला हिस्सा इसे सीमा साझा करता है, बाकी सभी से सीमा साझा करता है। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा, कौन से कथन राजस्थान के मरु क्षेत्र के लिए सही हैं? राजस्थान के मरु क्षेत्र के लिए कौन से सही हैं, या विश्व का सबसे घना बसा, बसा मरुस्थल है? ये बिल्कुल आ, सही है स्टेटमेंट आपका। दूसरा कह रहा है आपका, यह लगभग दस हजार वर्ष पुराना है, जिसका, आ, जिसका कारण अत्यधिक मानवीय हस्तक्षेप रहा है, ठीक है। और तीसरा कह रहा है यह केवल चालीस से साठ प्रतिशत क्षेत्र ही कृषि हेतु उपयुक्त है। और चौथा कह रहा है शुद्ध बोए गए क्षेत्र में वृद्धि के कारण चारागाह क्षेत्र के विस्तार का प्रभाव पड़ता है। और पांचवा कह रहा है उपयुक्त सभी। तो दोस्तों ये सारी बातें राजस्थान के मरुद्यान यानी कि मरुस्थलीय क्षेत्र के लिए सभी सटीक बातें कही गई हैं, तो यहाँ पर ऑप्शन कूट सभी का जो है वो सही हो जाएगा। चलिए 27 नंबर प्रश्न आपका है, कह रहे हैं निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा एक नीचे दी गई सभी विशेषताओं से युक्त है? यह उसी अक्षांश पर स्थित है जो उत्तरी राजस्थान से होकर जाता है। इसका 80 प्रतिशत से अधिक क्षेत्र वन आवरण है। बारह, बारह प्रतिशत से अधिक वनाच्छादित क्षेत्र इस राज्य में रक्षित क्षेत्र नेटवर्क के रूप में है। ये किसके बारे में सारी बातें कही गई हैं?
पहला कह रहा है अरुणाचल प्रदेश, दूसरा कह रहा है असम, तीसरा कह रहा है हिमाचल प्रदेश, चौथा कह रहा है झारखंड। तो बिल्कुल ये इसके बारे में, झारखंड के बारे में नहीं है, हिमाचल प्रदेश के बारे में भी नहीं है, ये असम के बारे में भी नहीं है दोस्तों। ये सबसे ज़्यादा जो बात हो रही है अरुणाचल प्रदेश अपना सर्वाधिक क्षेत्रफल के आधार पर अगर देखेंगे तो ये आपका कवर पूर्वोत्तर भारत में सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल इसी का है, ठीक है। मतलब असम के बाद, मतलब वनों के क्षेत्रफल की मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों। यहाँ पर, यहाँ पे क्या कहा है देखिए, यहाँ पर और उत्तरी अक्षांश और राजस्थान का अक्षांश भी देखेंगे तो राजस्थान का अक्षांश भी इसी में पड़ता है दोस्तों। ये बात थोड़ा ध्यान रखने वाली बात है। इसका 80% से अधिक वन से आवरण से ढका हुआ है, 12% से अधिक क्षेत्र राज्य क्षेत्र के लिए आरक्षित नेटवर्क के रूप में है, बिल्कुल सही है। अरुणाचल प्रदेश यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका होगा। अगला है दोस्तों 28 नंबर प्रश्न कह रहा है चार दक्षिणी राज्य आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु में से कौन सबसे अधिक भारतीय राज्यों से साथ सीमावर्ती है? तो ये आपको बताना है यहाँ पर कि कौन सा राज्य सबसे अधिक सीमावर्ती राज्य है, ठीक है। पहला कह रहा है आपका आंध्र प्रदेश, दूसरा कह रहा है कर्नाटका, तीसरा कह रहा है आंध्र प्रदेश और कर्नाटका, चौथा कह रहा है आपका तमिलनाडु और केरल। तो बताना है कि सबसे ज़्यादा सीमा कौन सा राज्य साझा करता है, ठीक है। तो कर्नाटका देखेंगे यहाँ पे आंध्र प्रदेश के बारे में, आंध्र प्रदेश के बारे में पूछ रहा है यहाँ पे, बता रहा है, कर्नाटका बता रहा है। तो देख लीजिए, बताऊँ मैं आपको कि जो कर्नाटका आपका पड़ता है ये सात राज्यों से सीमा साझा करता है, ठीक है। सॉरी, आंध्र प्रदेश आपका सात राज्यों से सीमा साझा करता है और कर्नाटका आपका पांच राज्यों से सीमा साझा करता है, ठीक है। कर्नाटका पांच राज्यों से, इसी नाते कहा जाता है। मैं बार बार देखते रहें दोस्तों। आंध्र प्रदेश कितने से, यही भी आप बता सकते थे। आंध्र प्रदेश सात राज्यों से, कर्नाटका पांच राज्यों से सीमा साझा करता है, क्योंकि आंध्र प्रदेश और कर्नाटक दोनों इसमें सम्मिलित हैं, तो ये आपका option third is right answer हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। चलिए बाकी मैप में आप लोग देख लीजिएगा। चलिए मैप यहाँ पर है, मैं थोड़ा सा आप पे चर्चा कर लूँगा इससे। देखिए मैंने बताया आपको क्या कि आंध्र प्रदेश सात राज्यों में, तो आंध्र प्रदेश आप देख लीजिए कहाँ पर आपका पड़ता है, ये आपका आंध्रा है। तो आंध्र प्रदेश देखेंगे तो पहला राज्य हो जा रहा है उड़ीसा, दूसरा छत्तीसगढ़, तीसरा आपका क्या तेलंगाना, चौथा आपका क्या पड़ रहा है आपका कर्नाटका, और पांचवा आपका क्या पड़ रहा है तमिलनाडु। तो ये दोस्तों तो पांच राज्य हुए, ठीक है। पांच राज्य की बात कर लेते हैं। पांच राज्य हो गए किसमें, आंध्र प्रदेश में, आंध्र प्रदेश में, ठीक है। और इसके अलावा देखेंगे कर, कर्नाटका की बात की जाए तो यहाँ महाराष्ट्र पहला हो जाएगा, दूसरा हो जाएगा तेलंगाना, तीसरा आपका हो जाएगा आंध्र प्रदेश, चौथा हो जाएगा आपका तमिलनाडु और पांचवा आपका हो जाएगा कर्नाटका, केरला। तो इस तरह से पांच, सॉरी दोस्तों मैं माफ़ी आपसे चाहूँगा, मैंने प्रश्नों के बारे में आपसे बता दिया कि ये प्रश्न यहाँ पर छः छः, जबकि पाँच पाँच हैं, दोनों दोनों पाँच होंगे, दोनों पाँच, दोनों अधिक हैं तो दोनों सही हो जाएंगे, आपका ऑप्शन ये सही हो जाएगा, ठीक है।
चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं दोस्तों। इसी कारण से कहा जाता है दोस्तों टाइम टू टाइम आप देखते रहें जिससे कि आपकी एक समझ बनी रहे। चलिए, सोनभद्र जिले को स्पर्श करती है कौन सी? कितने राज्य सोनभद्र से करते हैं? दो राज्यों की सीमाएं, तीन राज्यों की सीमाएं, चार राज्यों की सीमाएं, पांच राज्यों की सीमाएं। कितने राज्यों की सीमाएं करती हैं साझा? तो देख लीजिए आप लोग कौन कौन से राज्य आप करते हैं, ये देख लीजिएगा। एक तो आपका पड़ेगा किधर का, छत्तीसगढ़ आपका करेगा, ठीक है। दूसरा आपका करेगा क्या है, झार छत्तीसगढ़ करेगा। इसके बाद झारखंड का हिस्सा करेगा, बिहार का भी हिस्सा करेगा, तो यानी बिहार करेगा, झारखंड करेगा, और क्या करेगा, देखिए फिर से देख लीजिए दोस्तों, ये आपका जो स्थिति बन रही है वो कौन कर रहा है, पहले पहले कर रहा है बिहार कर रहा है, बिहार। दूसरा है झारखंड, झारखंड, ठीक है। इसके अलावा फिर कह रहा है छत्तीसगढ़, ठीक है, ये तीसरा छत्तीसगढ़ हो जाएगा। चौथा आपका पड़ेगा कौन सा, यहाँ पर देखेंगे तो महाराष्ट्र आपका, सॉरी मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ का जो राज्य है मध्य प्रदेश, एमपी, एम मध्य प्रदेश, चार राज्य है तो चार राज्यों का जो ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। तो देख लीजिए ये ऑप्शन आपको मैं दिखा दे रहा हूँ यहाँ पे, ये आपका उत्तर प्रदेश है और उत्तर प्रदेश के राज्यों के बारे में अगर आप देखते हैं, थोड़ा सा ध्यान से इसको देखिएगा। पहला क्या पड़ रहा है आपका, बिहार कर रहा है, ठीक है। यहाँ पर क्या पड़ रहा है, पड़ रहा है। यहाँ पर क्या पड़ रहा है, छत्तीसगढ़। यहाँ पर क्या पड़ रहा है, एमपी पड़ रहा है। यहाँ पर बिहार, यहाँ पर है झारखंड, झारखंड और ये छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़। तो चार राज्यों से करता है ये सोनभद्र डिस्ट्रिक्ट, यही है आपका, यही ग्रीन वाला, ठीक है दोस्तों। चलिए, तो चार राज्यों से सीमा साझा करता है। और आज का आपका आखिरी प्रश्न है दोस्तों, कह रहा है भारत का कौन सा राज्य अधिकतम राज्य सीमाओं को छूता है। ये आपको बताना है कि सबसे अधिकतम राज्यों को छूने वाला जो राज्य है वो कौन सा है। पहले कह रहा है मध्य प्रदेश, दूसरा कह रहा है कर्नाटका, तीसरा कह रहा है आंध्र प्रदेश, चौथा कह रहा है उत्तर प्रदेश। तो देखिए उत्तर प्रदेश है आठ राज्यों को एक केंद्र शासित प्रदेशों को लेकर के, दिल्ली को लेकर के कुल नौ हो जाते हैं इसके, इस तरह से छूता है उत्तर प्रदेश। तो सबसे ज़्यादा छूने वाला उत्तर प्रदेश है दोस्तों। इसको मैप में आप लोग अच्छी तरीके से देख लीजिएगा। उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आज का सेगमेंट भी आपको बहुत ही बेहतरीन लगा है लगा होगा और निश्चित तौर से ये आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी आपकी हेल्प करने वाला होगा। तो दोस्तों ऐसे ही आप लोग रेगुलर अपने जो नॉलेज है उसको चेक करते रहिए, रेगुलर क्लासेस को देखते रहिए। इससे आपको क्या मिल रहा है, एक सिस्टमेटिक वे से प्रत्येक प्रारंभिक चैप्टर से लेकर के अंत के चैप्टर तक का सारे सब्जेक्टों को हम लोगों ने पढ़ाने का प्रयास किया है। और निश्चित तौर से यदि आप ईमानदारी पूर्वक इसको सीरियसली देखते रहेंगे तो आप लोग एक बहुत अच्छी स्थिति में पहुंच जाएंगे। आपके प्रश्नों को जो भी कि प्रश्न है वो आपको डराएंगे नहीं और आसानी से आप परीक्षाओं में सुलभता से कर ले जाएंगे और सारे टॉपिक का रिवीजन भी एग्जाम के पहले बहुत आसानी से आप कर लेंगे। ठीक है दोस्तों, तो ऐसे ही साथ अपना प्यार हमारे चैनल के साथ बनाए रखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।